Hello friends, welcome to our channel. तो आज हम बनाएँगे आलू पालक की मसाला पूरी। ये पूरी खाने बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। इस वीडियो में मैंने कुछ टिप्स आपके साथ शेयर किए हैं और अगर आप इन टिप्स को फॉलो करके ये रेसिपी बनाएँगे तो आपकी पूरियाँ बिल्कुल इस तरह से फूली फूली बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होंगी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ सबसे पहले मैंने पतीले में थोड़ा सा पानी चढ़ा दिया है और इस पानी को हम अच्छे से एक बार गर्म करेंगे। जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा, मैंने यहाँ पर कुछ पालक की पत्तियों को धोकर रखा हुआ था तो इन पालक की पत्तियों को हम इस गर्म पानी में डाल देंगे और जहाँ पर गैस का फ्लेम है वो लो टू मीडियम रखेंगे। यहाँ पर सभी पालक की पत्तियाँ मैंने डाल दी हैं। अब इसको ढक कर तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए, एक से डेढ़ मिनट के बाद जो पालक की पत्तियाँ हैं वो अच्छे से ब्लांच हो गई हैं, अच्छे से पक गई हैं। तो यहाँ पर मैंने एक सेपरेट बाउल में ठंडा पानी रखा हुआ है। जैसे ही हम पालक की पत्तियाँ निकालेंगे तुरंत ही इसे हम ठंडे पानी में डाल देंगे। इससे जो पालक की पत्तियाँ होती हैं उनका कलर जो है वो फेड नहीं होगा, एज it is green बरकरार रहेगा। तो सभी पत्तियों को मैंने जो है ठंडे पानी में डाल दिया है और जैसे ही पत्ते ठंडे हो जाएँगे इनको हम ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने लिया है तकरीबन तीन कप गेहूँ का आटा और कुछ मसाले लिए हैं मैंने। यहाँ मैंने लिया है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार और दो चम्मच सूजी के लिए मैंने यहाँ पर। सूजी डालने से जो पूरी है वो बहुत ही फूली फूली बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होती हैं। तो सूखे में इन सभी चीज़ों को मिलाने के बाद जो पालक के पत्ते थे उनको मैंने इस तरह से ग्राइंड कर दिया है। अब इन सब पालक के पत्तों को ग्राइंड किया हुआ है, इसी को हम आटे में डाल देंगे। और यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखें कि जो भी हम मसाले मैं बता रही हूँ आप उनको इसी तरह से डालिएगा तो आपकी जो पूड़ियाँ हैं बहुत ही खस्ता, बहुत ही टेस्टी और फूली फूली बनकर तैयार होंगी। बिल्कुल गुब्बारे तरह आपकी पूड़ियाँ भी फूलेंगी। यहाँ पर मैंने दो आलू को बॉईल करके रख दिया था, उनको मैश कर लिया है। तो ये बॉल्ड और मैश आलू भी हम इस आटे में डाल देंगे। अभी पहले यहाँ पर हम अपने हाथों की मदद से सूखे में इन सब चीज़ों को मिलाएँगे और फिर पानी की मदद से यहाँ पर एक अच्छा सा आटे का डो हम लगाकर रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे कम से कम दो से तीन चम्मच ऑयल के। यहाँ आप किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल डालने से जो पूड़ियाँ होती हैं बहुत ही नरम और फूली फूली खस्ता बनकर तैयार होती हैं। ये हम मोयन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यहाँ पर पानी डालकर जो है अच्छा से यहाँ पर डो हम तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने पहले ही गैस पर तेल जो है गर्म होने के लिए रख दिया था और जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो गया है, यहाँ पर गैस की जो फ्लेम है वो लो टू मीडियम रखेंगे और यहाँ पर जो है मैंने पूरी बेल कर फ्राई कर रहे हैं करने के लिए डाल दिया है। आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि जो पहले हम तेल गर्म करेंगे वो बिल्कुल हाई फ्लेम पर करेंगे, लेकिन जब हम पूरी डालेंगे तो उस टाइम पर जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम टू लो कर देंगे।
तो ये देखिए, यहाँ पर हम पूरी को फ्राई कर रहे हैं। अलट पलट कर दोनों साइड से इस पूरी को अच्छे से हम फ्राई कर देंगे। और ये देखिए, कितने अच्छे से पूरी जो है गुब्बारे की तरह फूल गई है, कितनी फ्लफ़ी बनकर ये पूरी तैयार हो रही है। आप भी इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो जो आपकी पूड़ियाँ होंगी वो बिल्कुल ऐसे ही फूली फूली और खस्ता बनकर तैयार होंगी। तो अलट पलट कर दोनों साइड से हम इसे अच्छे से ब्राउन होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। और ये देखिए, ये पूरी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसकी हम प्लेटिंग कर देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी टेस्टी और हेल्दी पूरी जो है बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी जो ये Aloo Palak Masala Puri जो है कैसी बनकर तैयार हुई है। और प्लीज़ दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you so much.